हेलो दोस्तों जिसे कि अब जनते हैं यह हिराधा का गर और इधर राधा चक्की में चावल पिसने लगती है अरे मैं जल्दी जल्दी चावल पिस लेती हूँ चक्की में स्याम को बहुत ही अच्छा लगता है चक्की के चावल चक्की के चावल की आंटा बहुत ही थ्याम को पसंद है मैं जल्दी पिस लेती हूँ और इधर राधा अपना काम करने लगती है जल्दी जल्दी पिस लेती हूँ अरे चिंकी बेटा अरे चिंकी बेटा मुन्ना बदमास तो नहीं कर रहा अरे नहीं नहीं मम्मी मुन्ना बदमास नहीं कर रहा अराम से मेरी गोद में बैठा है देखिए ना कितना प्यारा हमरा सुनना और हमारा मुन्ना भाई है बदमास नहीं कर रहा मेरी गोद में अराम से बैठा है मुन्ना मम्मी आप जल्दी काम खतम कर लीजिये अरे हाँ हाँ चिंकी बेटा मैं जल्दी काम खतम कर लती हूँ ये मुन्ना भी न अगर सरारती करेगा तो मेरे को बिल्कुल भी काम करने नहीं देगा मैं जल्दी काम खतम कर लीती हूँ और ये सियाम अब तक आये क्यों नहीं पता नहीं कब से बजार गए है अरे दर सियाम पजार से आ जाता है अरे राधा तुम क्या कर रही हो देखो ना मैं कितना वड़ा वाला मचली लाया हूँ अरे कितना वड़ा मचली लाये है अब अरे सियाम अब कितना वड़ा वाला मचली लाये है ये आज तो मचली और भाद खाएंगे ये बहुत ही मज़ा आएगा, ममी अब जल्दी जाएए, मचली बनाएगा और भाद बनाएए, बहुत दिनों बाद आज मचली खाऊंगी, आप तो आपको पता है ना ममी, मचली मेला पेपलेट है, मुझे बहुत ही अच्छा लगता है मचली खाने में, ये आज तो मज़ा आ जाएगा काने में, अरे हाँ हाँ गिता ले जो मचली जल्दी बना लो, हम बाप और बेटी आज तो बहुत ही मज़े से खाएंगे, मचली और भाद जल्दी ले कर जाओ, अस मचली को अच्छे से मसाला देकर अच्छे से बनाना, तीक है ठीक है मैं जाती हूँ, जल्दी नव मचली के तरकारी और भात मुझे बहुती भुक लग रहा है, मुझे खाना है, ठीक है बाबा मैं जल्दी मचली बना देती हूँ, अरे रूख जा मुन्ना जा रहा है तेरा पापा, अरे रूख जा मुन्ना जा रहा हूँ बाबा, चिंकी बेटा दे दो मुन्ना को, और इ अरे पापा आपको देखते ही मुन्ना बहुत ही ज़्यादा कूस हो गया अरे हाँ हाँ देदो मुन्ना को मैंने सुभा से नहीं लिया मेरे मुन्ना को और इधर रादा मचली बनाने लगती है अरे जल्दी जल्दी मचली बना लेती हूँ फिर मुझे मचली भी दोकर लाकर बनाना भी है और इदर मचली बनाने लगती है चलो मैंने तो मचली बना दी हूँ अब मैं मचली दो ले आती हूँ फिर मचली की तरकारी बनाओंगी और भाद भी बनाओंगी और इधर राधा मचली धोने के लिए चली जाती है मैं जल्दी धोकर ले आती हूं मचली और इधर राधा मचली धोकर लाकर मचली को अच्छे से मचली में मसाला दे देती है चलो मैं तो मचली को अच्छे से मसाले दे दी हूं अब मैं चुला जला देती हूं ये रहा तावा, तावे में मचली फ्राइ कर लेती हूँ पहले और इधर राधा चुला जला देती है, चलो फिर मैं तावा लगा देती हूँ और इधर राधा चुला जला लेती है, फिर तावा चड़ाने लगती है चलो इसमें तेल डाल देती हूँ तेल गरम हो जाए तो मचली डालूंगी अब मैं मचली डाल देती हूँ अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और इधर राधा तावे में मचली फ्राई करने लगती है और जल्दी मचली फ्राई हो जाएं फिर तरकारी बना कर भाद बना दूंगी चलो मचली तो फ्राई हो गए हैं तावा को तार देती हूँ अब मैं तरकारी बना लेती हूँ चलो मचली के तो ग्रेवी अब तयार है फ्राई वे वाले मचली को इसमें डाल देती हूँ चलो मचली के तरकारी बनके हैं मेरे तयार और इधर राधा मचली के तरकारी बना लेती है अरे वार आदा क्या बना रही हो मचली के तरकारी बहुत ही प्यारा खुजबू आ रहा है मन कर रहा है अभी खालू मैं अरे हाँ हाँ मम्मी सच में बहुत ही अच्छा खुजबू आ रहा है आपके हातों का ठीक है बबा रूख जाएए बस मचली बन के तयार है मैं भाद बना देती हूँ आप खाना खा लीजिएगा और कुछ दिर बद भाद भी बन के तयार हो जाती है अरे लीजिए भाद भी बन कर तयार है मैं आप सब के लिए खाना निकाल देती हूँ आप आकर खा लीजिए अरे हाँ हाँ राधा जल्दी खाना निकालो मेरे को बहुती जोरों से भूख लग रहा है मैं जल्दी खाना खाऊंगा और इधर राधा स्याम और चिंकी को खाने परोस रही है टुख जाएए मैं खाना परोस रही हूँ आपको अरे ममी जल्दी जीजिए मेरे मूँ में पानी आ रहा है ठीक है आप खाना स्टार्ट कीजिए हाँ हाँ हम लोग खा रहे हैं बाबा खा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा खुदबू अच्छी आ रही है हम तो बहुत पेट भर के ही खाएंगे और तभी गिता और गिता की बेटी रिंकी आ जाते हैं अरे वा रादा दिदी आज आपने मचली बनाया है क्या बहुत ही अच्छी खुदबू आ रही है अरे हाँ हाँ गिता आओ तुम भी मिलकर खाओ अरे हाँ हाँ गिता आओ आओ साथ में बैटकर खाते हैं अले मचली बनी है मुझे तो खाना है ममी में जा रही हूँ चिंकी के साथ खाऊंगी अरे हाँ हाँ रिंकी बैटो साथ में खाते हैं अरे हाँ हाँ स्याम भाईया आप खाये राधा और मैं हम दोनों भी खाएंगे आप खाये पहले ठीक है हम खा रहे हैं खाओ चिंकी और रिंकी हम काते हैं बहुत ही अच्छा खुद्वा रहा है और इधर स्याम और रिंकी चिंकी खाने लगते हैं ये थी आशी कहानी दोस्तों कैसी लगी कामेश इसन में ज़र बताएं थिंक्स पर वचिंग बई बाइ